क्या हाल है दोस्तों, वेलकम टू द चैनल. इस वीडियो में हम लोग ये देखेंगे कि कैसे हम लोग Fyers trading अकाउंट को Quantower ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म के साथ Connect कर सकते हैं और Quantower ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म से Fyers trading अकाउंट को यूज़ करके ट्रेड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने Quantower ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म को ओपन किया है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, Fyers trading अकाउंट को Connect करना है। तो उसके लिए हम लोग यहाँ पे ऊपर जो कंट्रोल सेंटर है, यहाँ पे जो भी कनेक्शन है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे ट्रू डेटा प्लस कनेक्टेड आ रहा है, इसके ऊपर हम लोग क्लिक कर सकते हैं, या फिर हम लोग यहाँ पे इस कंट्रोल सेंटर में कहीं पे भी राइट क्लिक कर सकते हैं और यहाँ पे कनेक्शंस के ऊपर क्लिक कर सकते हैं। तो जैसे ही हमने कनेक्शंस के ऊपर क्लिक किया, कनेक्शन विंडो यहाँ पे ओपन हो गया है। तो हमें यहाँ पे क्या करना है, Fyers के कनेक्शन को ढूंढना है। आप लोग यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करके Fyers को सर्च कर सकते हैं, या फिर आप लोग चाहे तो यहाँ पे सर्च बार पे Fyers लिख सकते हैं, यहाँ पे Fyers का नाम आ जाएगा। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, ये जो Fyers ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही मैंने क्लिक किया, यहाँ पे अभी Fyers का लोगो हमें दिख रहा है। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, ये जो Fyers का कनेक्शन नाम है, यहाँ पे हमें एक स्टार बटन दिख रहा है, हम लोग इसके ऊपर क्लिक करेंगे। इससे क्या होता है कि ऊपर जो कंट्रोल सेंटर है, यहाँ पे Fyers का जो कनेक्शन स्टेटस है उसके बारे में हमें इंफॉर्मेशन दिखाई देगा। तो यहाँ पे अगर आप लोग देखोगे तो अभी यहाँ पे ये डिस्कनेक्टेड है। अभी हम लोग यहाँ पे कनेक्शन करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, नीचे कनेक्शन सेटिंग्स ऑप्शन जो है इसके ऊपर क्लिक करेंगे। ये छोटा सा विंडो ओपन करेगा। यहाँ पे आपको एक सेटिंग करना है, वो है कि अगर आपके पास Quantower का एडवांस्ड सब्सक्रिप्शन नहीं है तो आपको ये जो ऑप्शन है जो कहता है एनेबल लाइट, इस ऑप्शन को चेक करना है। अगर आपके पास Quantower का एडवांस्ड सब्सक्रिप्शन है तो आपको इस ऑप्शन को चेक नहीं करना है। मेरे पास Quantower का एडवांस्ड सब्सक्रिप्शन है तो मैं उसकी वजह से इस ऑप्शन को चेक नहीं करूँगा। और उसके बाद हम लोग इसको क्लोज़ करेंगे। यहाँ पे अभी हम लोग क्या कर सकते हैं, जो ऑप्शन यहाँ पे जो कहता है यूज़ सेव्ड क्रेडेंशियल्स, इसको चेक करेंगे। इससे क्या होता है कि अगर आप Quantower ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म को दिन में मल्टीपल टाइम्स ओपन और क्लोज करते हैं तो उस वक्त आपको हर बार ओपन करने पे Fyers को लॉगिन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपको दिन में एक बार लॉगिन करना है और वो लॉगिन इन्फॉर्मेशन को उस दिन में जब भी आप लोग Quantower को ओपन करते हैं उस वक्त Fyers के साथ Connect करने के लिए यूज़ किया जाएगा।
और उसके बाद हमें यहाँ पे Connect ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। और जैसे हम लोग Connect के ऊपर क्लिक करते हैं, यहाँ पे ऑथेंटिकेशन विंडो ओपन होता है। हमें यहाँ पे Fyers trading account पे लॉगिन करना है। तो यहाँ पे लॉगिन विद क्लाइंट आईडी, मैं इस ऑप्शन को चूज़ करता हूँ। यहाँ पे मैं अपना क्लाइंट आईडी एंटर कर देता हूँ, कंटिन्यू। और उसके बाद हमारा फ़ोन नंबर पे एक ओटीपी आएगा, हमें उसको एंटर करना है। यहाँ पे ओटीपी एंटर करने के बाद हम लोग कंफर्म ओटीपी के ऊपर क्लिक करेंगे और अभी यहाँ पे हमें हमारा जो 4 डिजिट का पिन है उसको एंटर करना है। मैं एंटर कर देता हूँ और यहाँ पे हम लोग साइन इन के ऊपर क्लिक करेंगे। तो अभी यहाँ पे ये Quantower का वेबसाइट थोड़ा दिखाएगा और यहाँ पे Fyers के साथ Connect करेगा। हमें ये कनेक्शन यहाँ पे कंप्लीट होने तक वेट करना है। तो अभी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कनेक्टेड हो रहा है। यहाँ पे ये अभी Fyers से हमारा जो ट्रेडिंग अकाउंट है उन सब के बारे में डिटेल फेच करेगा। अभी यहाँ पे कनेक्टेड आ रहा है, तो मैं अभी इसको क्लोज़ कर देता हूँ। अभी आप लोग यहाँ पे कंट्रोल सेंटर में देख सकते हैं Fyers कनेक्टेड आ रहा है। Quantower ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में आप लोग मल्टीपल कनेक्शन एक बार Connect करके रह सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं ट्रू डेटा पे भी कनेक्टेड हूँ और Fyers के साथ भी कनेक्टेड हूँ। तो अभी जब हमारा Fyers के साथ कनेक्शन हो गया है, अगर आप एक बिगिनर है तो मेरे हिसाब से आपको क्या करना है, यहाँ पे Quantower लोगो के ऊपर क्लिक करके Quantower ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म Fyers का जो डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट देता है उसको यूज़ करना है। यहाँ पे आपको सर्च करना है Fyers और यहाँ पे टेम्पलेट आ जाएगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे आप लोग अभी देख सकते हैं Quantower ने जो डिफ़ॉल्ट Fyers का टेम्पलेट दिया है वो यहाँ पे ओपन हो गया है। तो आप लोग इस वीडियो को कब देख रहे हैं उसके हिसाब से ये टेम्पलेट थोड़ा वेरी भी हो सकता है। यहाँ पे Quantower वालों ने कुछ पैनल्स को आ, कुछ इस तरह सेटअप करके आपको दिया है। यहाँ पे अगर आप लोग देखोगे तो एक वॉच लिस्ट है और यहाँ पे नीचे मार्केट डेप्थ है और यहाँ पे चार्ट सेक्शन है और यहाँ पे नीचे हमारा जो अकाउंट है उसके रिलेटेड कुछ सेक्शंस है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे पोजीशंस टैब है, वर्किंग ऑर्डर्स, होल्डिंग्स टैब है और ये सब ऑप्शन देखने को मिलता है। यहाँ पे अगर आप लोग क्लिक करोगे तो उनके बारे में इंफॉर्मेशन मिलता है। फॉर एग्जांपल मेरा Fyers अकाउंट में ये दो स्टॉक्स का होल्डिंग है, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं उनके नाम। उसके साथ ही यहाँ पे अगर आप लोग ऑर्डर हिस्ट्री में जाएंगे तो जो भी ऑर्डर आपने प्लेस किया है उसके इन्फॉर्मेशन मिलेगा।
यहाँ पे मैंने एक ऑर्डर प्लेस किया था जो रिजेक्ट हो गया है, उसे यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पे इस चार्ट में हम लोग राइट हैंड साइड में ट्रेड करने के लिए आप विंडो देख सकते हैं, ट्रेडिंग विंडो इसे हम लोग कहते हैं। और यहाँ पे अगर आप लोग देखोगे तो हमारा अकाउंट, हमारा Fyers का ट्रेडिंग अकाउंट अभी सेलेक्ट हो गया है और हमें यहाँ पे ट्रेड करने के लिए बहुत सारे ऑप्शन हमें देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे जो भी ऑप्शन है इसको सेलेक्ट करने के बाद हम लोग मार्केट में बाई करना, मार्केट में सेल करना, बिड पे बाई और सेल करना, आस्क पे बाई और सेल करना, ये सब कर सकते हैं। और इसके साथ ही यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस भी अवेलेबल है। यहाँ पे वॉच लिस्ट में कुछ सिंबल्स को ऐड करके दिया है। अगर हम लोग इनके ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे चार्ट ओपन हो जाता है, उसका मार्केट डेप्थ भी हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। Quantower ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में आप लोग जैसे चाहते हैं वैसे पैनल्स को आप लोग अरेंज करके रख सकते हैं। ये बस एक डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट था। यहाँ पे एक बात आपको याद रखना है, वो है कि अगर आप लोग Quantower को यूज़ करके ट्रेड करना चाहते हैं तो जो भी सिंबल आप लोग ओपन करके रखते हैं ट्रेड करने के लिए, उस सिंबल को आपको Fyers का जो कनेक्शन है वहाँ से ओपन करना है। यहाँ पे आप लोग देखोगे तो डॉक्टर रेड्डी स्टॉक स्टॉक का चार्ट मैंने ओपन किया है और यहाँ पे Fyers आ रहा है। इसका मतलब है कि इस सिंबल को इस कनेक्शन से ओपन किया है इस चार्ट में, तो उसकी वजह से यहाँ पे मुझे ट्रेड करने के लिए जो बटन्स है वो सब यहाँ पे मिल रहे हैं, मैं यहाँ पे ट्रेड कर सकता हूँ। यहाँ पे अगर आप लोग देखोगे तो मैंने यहाँ पे ट्रू डेटा और Fyers इन दोनों कनेक्शंस मैंने कनेक्टेड करके रखा है। अगर मैं यहाँ पे एक चार्ट ट्रू डेटा को यूज़ करके ओपन करता तो यहाँ पे मैं एक चार्ट ओपन कर देता हूँ। यहाँ पे मैं अभी एल आई सी का स्टॉक ओपन कर देता हूँ और इस बार मैं एल आई सी को यहाँ पे जो ट्रू डेटा जो है इस कनेक्शन से ओपन कर देता हूँ। तो यहाँ पे एल आई सी नाम आ रहा है और यहाँ पे ट्रू डेटा प्लस आ रहा है, मतलब है कि इस चार्ट को ट्रू डेटा कनेक्शन यूज़ करके यहाँ पे ओपन किया गया है। तो यहाँ पे मुझे ट्रेड करने के लिए अभी ऑप्शन नहीं मिल रहे हैं, ये बात याद रखना है। अगर आपको Fyers ट्रेडिंग अकाउंट से ट्रेडिंग करना है तो जब चार्ट आप लोग ओपन करते हैं तो आपको Fyers कनेक्शन को यूज़ करके चार्ट को ओपन करना है। और यहाँ पे कुछ वॉच लिस्ट भी है, यहाँ पे हम लोग कुछ फ्यूचर्स के सिंबल ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ पे प्लस के ऊपर क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पे मैं निफ्टी सर्च कर देता हूँ।
और यहाँ पे अभी आप लोग देखोगे तो Fyers Connection के अंडर जो भी सिंबल्स है, ट्रू डेटा कनेक्शन के अंदर जो भी सिंबल है, उन सब के डिटेल्स यहाँ पे देखने को मिल रहा है। यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ निफ्टी 24 मई और अभी मुझे निफ्टी फ्यूचर्स का चार्ट ओपन करना है। मुझे मई मंथ का जो कॉन्ट्रैक्ट है उसको ओपन करना है। तो मैं यहाँ पे Fyers Connection जो है उसके अंडर ये जो निफ्टी 24 मई जो है इसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं वो अभी यहाँ पे वॉच लिस्ट में आ गया है। यहाँ पे बाई सेल करने का ऑप्शन है और टाइम्स एंड सेल्स ये सब विंडो ओपन करने का भी ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है। अभी यहाँ पे इस सिंबल को मैं ड्रैग करके चार्ट में डालता हूँ तो इस सिंबल का चार्ट यहाँ पे ओपन हो जाएगा। अभी यहाँ पे मुझे ट्रेड करने के लिए ऑप्शन एनेबल है क्योंकि हमने Fyers से इस सिंबल को ओपन किया है। यहाँ पे ट्रेड करने के लिए हमें बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल है Quantower में। फॉर एग्जांपल ये जो विंडो देख रहे हैं आप लोग चाहे तो यहाँ से भी ट्रेड कर सकते हैं ट्रेडिंग विंडो से। इसके अलावा यहाँ पे क्विक ट्रेडिंग के लिए एक छोटा सा पैनल है, इसको भी चाहे तो यूज़ कर सकते हैं। इसको आप लोग ड्रैग करके कहाँ पे भी रख सकते हैं चार्ट के अंदर। यहाँ पे आप लोग क्वांटिटी स्पेसिफाई कर सकते हैं, किस तरह का ऑर्डर प्लेस करना है उसे स्पेसिफाई कर सकते हैं और उसके बाद आप लोग यहाँ पे चाहे तो बाय और सेल कर सकते हैं। ये आपको क्विकली ट्रेड करने में हेल्प करेगा। इसके साथ ही यहाँ पे माउस ट्रेडिंग भी है, जहाँ पे आप लोग माउस और कर्सर को यूज़ करके ट्रेडिंग कर सकते हैं। उसके बाद कीबोर्ड ट्रेडिंग है, जहाँ पे आप लोग शॉर्टकट कीज़ यूज़ करके ट्रेड कर सकते हैं। Quantower का एडवांटेज ये है कि आप Quantower ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में जो मार्केट को एनालाइज करने के जो ऑप्शंस है उन सबको आप, आप यूज़ कर सकते हैं और उसके साथ आपका जो ट्रेडिंग अकाउंट है वहाँ पे ट्रेड भी कर सकते हैं Quantower से ही। फॉर एग्जांपल यहाँ पे बैंक निफ्टी फ्यूचर का जो चार्ट है यहाँ पे मैं इसके लिए ऑर्डर फ्लो चार्ट ओपन कर देता हूँ। तो अभी यहाँ पे मैंने ऑर्डर फ्लो चार्ट को लोड किया है तो ये ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे अभी मुझे ऑर्डर फ्लो चार्ट मिल रहा है, ये बस डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स के साथ ओपन हो गया है। हम लोग इसको जैसे हम लोग चाहते हैं उस तरह कस्टमाइज़ कर सकते हैं। इसको यहाँ पे एनालाइज करके यहाँ से ही ट्रेडिंग कर सकता हूँ। ये एक बहुत अच्छा फीचर है। जैसे मैंने कहा, आप इन सब पैनल को, इन सब चार्ट्स को आप लोग जैसे चाहते हैं वैसे सेटअप कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे जो ऑर्डर फ्लो चार्ट दिख रहा है ये डिफ़ॉल्ट सेटिंग के साथ है। हम लोग इसको बहुत तरीके से कस्टमाइज़ कर सकते हैं अगर आप लोग चाहो तो। तो यहाँ पे मैंने जैसे कहा, आप सभी पैनल्स को आप लोग जैसे चाहते हैं वैसे कस्टमाइज़ कर सकते हैं। आपको बस यहाँ पे Quantower लोगों के ऊपर क्लिक करना है और पैनल्स को सर्च करना है। फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे अकाउंट सर्च कर देता हूँ तो मुझे अकाउंट के रिलेटेड पैनल्स के ऑप्शन आ जाएंगे। अगर मैं क्लिक करता हूँ तो वो पैनल ओपन हो जाएंगे और इन सब पैनल्स को मैं अरेंज करके जैसे मुझे चाहिए वैसे अरेंज करके मैं अपना वर्क स्पेस यहाँ पे बना सकता हूँ।
तो ये हुआ दोस्तों इस वीडियो के लिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, अच्छा नहीं लगा तो आप लोग डिसलाइक कर सकते हैं। अगर आप लोग कुछ कहना चाहते हैं तो कमेंट कीजिए। इसी तरह के और वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए।